असलाम अलेकूम, हेलो फेंट्स, वेलकम टो माई जहरास की चेन, आप सब कैसे हैं, अलहमदोलिला उम्मीद करती हूँ आप सब खेरियत से जरूर होंगे, आज मैं आप सब के साथ मोगलाई कीमा पराठा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, इसे बनाना बहुत आसान है, बह आप लाठा के लाठा के लिए, मैंने यहां लिया है 250 g करीब मैदा, एक बॉल पर मैदा डालेती हूँ, इसी के साथ 250 g करीब मैदा डाल दूगी, मैं यहां पर गेहुका आठा और मिलाकर ही मगलाई पराठा बनाने वाली हूँ, आप चाहें तुस्ति गेहुका आठे से भी अपर मैदे से भी बना सकते हैं, तो यहां पर मैं एक चोटी चमचे करीब नमक एट कर लेती हूँ, आप अपने हिसाब से यहां पर नमक एट किजिएगा और साथी एक चोटी चमच अजवयन को हाथ से अची तरह से क्रस्कर कर ले इससे क्याना पराठे का बहुत अच्छ अब मैं पर दो चमचे करी पेल डाल लेती हूँ, आप चाहे तो घीवी डाल सकते हैं और इसे हम अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे यानि खास्ता कर लेंगे और इसे गुंदने के लिए मैंने हापर हलका गर्म पानी का इस्तिमाल किया है आप चाहे तो थोड़ा थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इस तरह से चिकना गुंदने के लिए मैंने एक कपके करी पानी लिया था लेकिन आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी बच गया है तो यहां पर मैं थोड़ा सा तेल डाल लेती हूँ और अच्छी तरह से मसल कर चिकना गुंदने उसके बा चैसे देब काराथे कारगा नेेया है अब गर्म फिरेव naa हम जके चावटरा प्रेव Caesar करिज विए बाराए में ज कौछी टोप आपि कारें रोली होग सब्साइब अदर्सक्राइं चौछी चमाचलिया पावडर वाधी कीमे को मसाली के साथ हम तकरीबन पकाएंगे 8-10 मिट के लिए हाई टू मीडियम फ्लेम पर कीमा पकने के दौरान पानी चोड़ेगा हमें पर पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है तो देखिए इस तरह से आपको चमत से कीमे को तोड लेना है अब देखिए कीमे का कलर पूरी इस तरह से आपको कीमे को तोड लेना है अब मैं हाप नमक डाल लेती हूँ एक चोटी चमाचे करीब नमक आप अपने हिसाब से कम्याश जादा कर सकते हैं तो इसे मैं अची तरह से मिक्स कर लोंगी कीमे में जैसे ही पानी सुख जाएगा मैं हाप दो मीडियम सा इसके प् तब तक कीमे कर पानी सुख जाए तब स्टोप के लोंगी पानी सब्सुख जाएगा मैं तब लो फ्लेम पर इस तरह से चमाच लातेवे पकाना है इससी दौरान मैं हां पर दाल यहां पर हईले नमक पर कड़िए के हां नी मैं हाथ का पी पुदीने के पत्ते कु बारी मिक कीमा जो बन के तयार है, अब में फिर्टोप को अफ कर लोगी और इसे हम बिल्कुल पूरी तरह से थंड़ा हो चुड़ेंगे उसके बाद हम नेक्स प्रोसेस पर चलेंगे तो अब में फिर्टोप को अफ कर लेती हूं और इसे हम फ़ैन के नीचे रख लेते हैं ताकि कीमा कीमा फुरी तरह से थंड़ा हो चुका है और आठा भी हमने लगा कर लगा था पराठे के लिए बहुती सॉफ्ट हो चुका है यहां पर 15-20 मिनिट के करीब टाइम हो गया है और मैंने यहां पर कुछ थोड़ा सा लिया है सूखा मैदा जिसे मैं पराठे को बेलते वक्त इस अब मैं एक बरतन पर डालेती हूँ दो अंडे को तोड़ कर क्यूंकि हमें यहां पर अंडे कुछ नहीं होता है मुगलाई पराठा में कीमा और अंडा मिक्स रहता है तो यहां पर मैं डालेती हूँ एक चुटी चमाचे करीब वाइट पेपर आप चाहें तो ब्लाक पीप मुगलाई पराठा में टाफिंग के लिए इस दरह से अंडे का बैटर तैयर करना है पहले हम अंडे का बैटर तेयर करें दो शेचाओ लिए नहीं पाका हुआ है तो अब मोड़ाई पराठे का स्टफिंग बिलकुल तेयर है अब में हापर एक गोला ले लेती हूं आटे का जी आपने के लिए चैसे नी के more आपन besar नहीं के नहीं मुचला पहलें देशिए फिल के पलें अडिक और अपो दो तुद्माश और और बैते हैं हम यहां लेछ भीता में क्यां मेंटीन और पाणी कर दोस्कांषे हुं। अब में फोल करना है तो अन्डे कहले ची पाल कि अो झाल टाल रिखोर प्रोसेसे जल्दी करना होता है क्योंकि हमने अंडे का बैठे डाला हो भाहर निकलना स्टार्ट हो जाएगा तो हमको इसे अन्डे को उसे लिए को इसे तरह पहला है और एक आपको दिखा देती हूं बनाकर तो बहुत ही मज़दार का हमारा मुगलाई कीमा पराठा बनकर तयार होता है आप जरूर बनाकर बनाना बहुत आसान है तो दो पराठे मैंने बनाकर तयार कर लिया है अब हमें चलना है इसे सलो फ्राइ कर सकते हैं या फिर आप इसे स शाहें जुआ जो कि फोड़ेंगे एक शुदे जाएंगे एक अन्ते ऐसे पालत लेती हूं और उर एक पराथा वी उसके अंदर रख लेती हूं तो इसी तरह से हमें पराथे कुछे बी। एक पराथे कुछे शेला अन्ते लेंडि कर दो लेना है आप इसे चाहें तो डिप्र मुगलाई पराथा बना है। अपर से क्रिस्पी रहता है। और अंदर कीमा और अंड़ा बहुत है। अच्छा लगता है। तो इस तरह से जरूर बना कर देखिए आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ पैंसे एक बार इस मुगलाई पराथा की रेसिपी को अपने घर पर जरूर ट्राय करके देखिए आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे बार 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 बनाना चाहोगे। आप इसे गर्मा गर्म टोमैटो केचप के साथ भी को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा। और साथ में बेल आइकउन को क्लिक करना मत भूलिए। उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फोन पर सबसे पहले पहुंचेगी। आप उससे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलत कीजिए पाएंगे।